नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आप सभी का स्वागत है। बिहार शिक्षक भर्ती फ़ेज़ टू में परीक्षा तिथि जो आपकी ये घोषित हुई थी, इसमें फिर से बदलाव किया गया है। पीआरटी की जो परीक्षा तिथि है उसमें भी बदलाव किया गया है और उसको लेकर के BPSC के चेयरमैन के द्वारा एक ट्वीट नया किया गया है और अभी ट्वीट जस्ट थोड़ी देर पहले किया गया है। तारीख आज आप देख पाएँगे 24 नवंबर 2023 की, समय यहाँ पर अट्ठारह बज के पैंतालीस का। इनके द्वारा ट्वीट किया गया कि टीआरई 2.0 एग्जाम का जो शेड्यूल है उसको चेंज किया गया है। 14, 15 और 16 तारीख को जो परीक्षा तिथि थी अब उसको बदल करके 7, 14 और 15 कर दिया गया है। तो 14 तारीख वाला पेपर अब 7 तारीख को होगा। तो 14 तारीख को कौन सा पेपर था? प्रधानाध्यापक पद के लिए पेपर था और अब ये आपको 7 तारीख को देखने को मिलेगा। यानी जो संगीत कला वाला पेपर था इस दिन अब आपका प्रधानाध्यापक वाला पेपर होगा। उसके बाद देखेंगे जो 15 तारीख वाला पेपर था वो अब 14 तारीख को होगा। तो 15 तारीख को कौन सा पेपर था? पीआरटी का था, वन टू फाइव के लिए था, सामान्य उर्दू बांग्ला विषय के लिए था। तो अब ये 15 तारीख को ना होकर के 14 तारीख को आपको ये पेपर देखने को मिलेगा। उसके बाद बात करते हैं तीसरा, तो 16 तारीख को होने वाला पेपर अब 15 तारीख को होगा। यानी 16 तारीख को आपका जो 11 से 12 सभी विषय के लिए पेपर था अब उसको 15 में शिफ्ट कर दिया गया। तो अब इसका लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको आज ही देखने को मिल जाएगा, हो सकता है कल तक देखने को मिल जाए, परंतु ट्वीट ये पहले जानकारी देते हैं, उसके बाद आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी होते हुए देखने को मिलता है। मेरा ये सुझाव था कि जो पीआरटी का पेपर यहाँ पर था जो कि अब 14 तारीख को आपका हो गया, ये जो 15 तारीख को पीआरटी का पेपर था ये 14 तारीख को हो गया है। इसको क्या करना चाहिए था, ये 6 से 8 वाला जो पेपर था इसी के थोड़ा नजदीक लगाना चाहिए था, जिससे जो भी बाहर के अभ्यर्थी हैं, बिहार के बाहर के अभ्यर्थी हैं, उनको एक साथ पेपर देने में थोड़ा सा हेल्प मिल जाए। हालांकि इसमें थोड़ा सा अंतर कम जरूर हुआ है, एक दिन का अंतर कम जरूर हुआ है, परंतु 9, 10 और 14 तारीख तब भी 4 दिन का अंतर बहुत होता है। तो अगर थोड़ा सा इसको और घटा दिया गया होता तो और ज्यादा बेहतर होता। बाकी आपको क्या लगता है कमेंट में अवश्य बताइएगा। सभी के साथ वीडियो लाइक और शेयर अवश्य कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।